तो पार्ट सेकंड की शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि बेचारी ईवा को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि एक तो उसकी बॉडी ऐसी हो गई, ऊपर से ये इंसान मुझे चिल्लाया जा रहा है कि युवान तुम यहाँ पर कैसे आई कैसे आई एंड कहाँ से आई। इसके बाद वो रुआन को धक्का देती है एंड वहाँ से एक दो करके जीत तोड़ कर भागती है। और यहाँ पर रुआन उसका पीछा करता है और कहता है कि यार युवान प्लीज़ रुक तो जाओ, मैंने तुम्हें इतने सालों से ढूंढा है और आज तुम मिल गई तो तुम ऐसे भाग रही हो। बट ईवान उसकी बिल्कुल भी नहीं सुनती, वो भागती जाती है और जाकर उससे छुप जाती है। इसके बाद रुआन को हार मानना पड़ता है एंड इतने में ही शियाओ आ जाता है जो कि ईवा को लेकर वहाँ से चला जाता है। और शियाओ उस पर गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुम रात को उसे घर पर ना गई होती तो इतनी ही सब कुछ बला क्यों आती। यहीं पर रुआन की हालत तो एकदम ख़राब हो चुकी थी, वो उसे बस यही लग रहा था कि यार मेरे घर पर तो ईवा थी, फिर वो युआन में कैसे कन्वर्ट हो गई, कुछ गड़बड़ है या फिर ये दोनों एक ही हैं या फिर अलग हैं, उसे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होता है। इसके बाद वो अपने दोनों मैनेजर से बात करता है, दोनों को भी कुछ समझ में नहीं आता। उसके बाद रुआन को शियाओ दिखता है एंड इन दोनों की स्टोरी भी काफ़ी लंबी होती है। हाई स्कूल में जब ईवा के रिजेक्ट होने के बाद ईवा का दिल बिल्कुल टूट जाता है, वो अपने आप को कमरे में बंद कर लेती है। तब यहाँ पर रुआन भाई सबको होश आता है और उसके घर पर उसे मनाने के लिए पहुँचते हैं, बट शियाओ से ईवा से दूर करता है, उसे कहता है कि तुम पहले उसका दिल तोड़ चुके हो तो और उसे कितना रुलाओगे। और इसके बाद उसे एक पंच भी मारता है और ये पंच अभी तक रुआन को याद था। तो शियाओ से युआन के बारे में पूछता है कि तुम्हें तो उसके बारे में पता होगा, तभी शियाओ से टोटली मना कर देता है और उससे कहता है कि कहीं ईवा ही तो युआन नहीं, तो शियाओ उस पर एकदम मना कर देता है। वो कहता है कि ये सारा प्लान ईवा का ही था, दैट्स वाई वो रात उसने तुम्हारे साथ स्पेंड की। इसके बाद उसका बदला पूरा हो गया एंड वो चली गई। वो युआन का फेक मैरिज सर्टिफिकेट दिखाता है और कहता है कि युआन की दो सालों पहले शादी हो गई तो बेटे अब तेरा नंबर नहीं लगने वाला। इसके बाद भी रुआन को चैन नहीं था, वो कहता है कि यार कुछ तो छूट रहा है। बाद भाई साहब अपना टूटा दिल लेकर उसी प्लेस में जाते हैं जहाँ पर सालों पहले बेचारी ईवा को इतना सब कुछ झेलना पड़ा था। सभी उसे मोटी मोटी कहकर बुला रहे थे एंड बेचारी बस रोए जा रही थी। अभी ईवा का किरदार बस इतना होता है कि वो तो अभी कहीं बाहर गई थी और वो अभी अभी अब्रॉड से लौटी है। इसके बाद जाकर रुआन उसे कन्फ्रंट करता है क्योंकि उसने उसकी जो पोस्टेड फ़ोटोज़ हैं उन्हें देखा था, वो कहीं अलग अलग जगह की थी, ना कि कहीं और की। इसके बाद वो उसे समझाता है कि तुमने जो फ़ोटो पोस्ट की थी वो स्टोरी से बिल्कुल मेल नहीं खा रही। तभी वो उसे युआन के बारे में पूछता है तो ईवा उसे टोटली मना कर देती है कि देख भाई मुझे कुछ नहीं पता युआन कहाँ है, जहाँ भी हो मुझे क्या मतलब, तुम अपनी स्टोरी खुद समझो, मुझे तो यहाँ से जाने दो, इसी में तुम्हारी भलाई है मेरी भी। और इसके चक्कर में अपना बैग लिफ्ट में ही छोड़ आती है, जिसको रुआन अपने साथ लेकर चला जाता है और अपने सामने बैठकर उसे कहता है कि यार इसे खोलना चाहिए या नहीं। ईवा को ध्यान आता है कि उसका सूटकेस वहाँ पर रह गया था। में वो जिस शर्ट को पहनकर आई थी वो रुआन की थी।
और वो अभी तक उसके सूटकेस में ही थी। उसे डर लग रहा था कि कहीं रुआन उसे देखना ले और रुआन जस्ट उसे खोलने वाला ही था। ठीक आने की आवाज़ सुनता है, वो सूटकेस को अंदर छिपा देता है, बट ईवा जैसे एंटर करती है वो उससे पानी मांगती है और इसके चक्कर में वो घर में थोड़ी बहुत तहकीकात कर लेती है, अपना बैग भी ढूंढ लेती है, बट रुआन उसे इतनी आसानी से ले जाने थोड़ी देगा। ईवा इन सारी चीज़ों को काफ़ी कूल करने के मौके में थी। वो उससे कहती है कि यार मैं तो तुम्हारे पास इसलिए आई हूँ क्योंकि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ, आई रियली लव यू. तभी रुआन कहता है कि अच्छा तो मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ। बस ये कि ये दोनों एक दूसरे को ट्रिक में फंसाने की कोशिश कर रहे थे, बट ट्रिक में कोई भी नहीं आने वाला था। दोनों को पता ही था कि दोनों को अपना काम निकालना है, जिसमें ईवा को कैसे भी करके यहाँ से खिसकना है और रुआन को सारी सच्चाई वापस से निकालनी है। तभी वो ईवा से कहता है कि हम रात वाला जो मोमेंट था उसे दोबारा कर कर देखते हैं, क्लू मिल जाए। तभी तभी ईवा सारी बातें सोच कर वहाँ से भागने लगती है और इसी खींचातानी में जो बैग है वो खुल जाता है, उसमें से रुआन की वही शर्ट निकलती है। तभी रुआन कहता है कि ये तो मेरी है और ये तो युआन के पास थी, कहीं तुम्हें तो युआन नहीं। तभी ईवा कहती है जस्ट शट अप, मैं युआन कैसे हो सकती हूँ, उसका साइज़ देखो मेरा साइज़ देखो, कुछ दिमाग तो लगाया करो। उसके बाद रुआन भाई साहब को कुछ भी नहीं मिलता एंड आफ्टर दैट वो एक बड़ा वाला बम फोड़ते हैं। वो जाकर ईवा के अपार्टमेंट के बगल में ही लगते हैं और ईवा जब उसे देखती है तो टोटली सरप्राइज हो जाती है। वो कहती है कि रुआन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तभी रुआन कहता है कि कुछ नहीं, मुझे ऐसे ही मन हुआ अपना घर चेंज करने के लिए तो मैं आ गया। ये भी एक कोइंसिडेंस है कि हम दोनों पास पास ही रह रहे हैं। पूरी फिराक में था कि उसे कोई ना कोई सबूत तो मिल जाए। इसके बाद वो फोटोज़ को चेक करता है बट उसमें कुछ भी नहीं मिलता और रुआन को पता था कि ईवा को बस एक ही चीज़ से प्यार है और वो है टेस्टी खाना। जिसके बाद वो ढेर सारा खाना बनाता है एंड वेट करता है कि कब भूखे प्राणी की तरह ईवा यहाँ पर आए एंड उसे कुछ ना कुछ तो मिल ही जाए। अभी ईवा चुपके चुपकाते अपने अपार्टमेंट में एंट्री मारती है ताकि रुआन उसे ना देख ले। उसे टेस्टी खाने की खुशबू आती है, वो खुद पे खुद रुआन के गेट पर खींची चली आती है। तभी रुआन गेट खोलता है, ईवा उसे बिना पूछे उसके घर में घुस आती है कि इतना सारा खाना कैसे खाओगे, मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ ना, वैसे भी फ्रेंड्स एक दूसरे की हेल्प करते हैं। इसके बाद वो आकर सारा खाना जल्दी जल्दी खाने लगती है। रुआन उससे कहता है कि ठीक है, इसके बदले में हम एक गेम खेलेंगे, ट्रुथ एंड डेयर वाला, मैं तुमसे जो भी पूछूंगा तुम्हें सही सही जवाब देना है। और इसके चक्कर में वो दो घंटे तक उससे क्वेश्चन पूछता है और ईवा सच जवाब देती है, बट रुआन को कोई भी क्लू नहीं मिलता। रुआन ईवा को नर्वस फील करवाने का एक भी मौका नहीं छोड़ता। बेचारी ईवा भी क्या करे, आपको इतना समझाती है बट बेचारी फिर भी रुआन के आगे पीछे पहुंच ही जाती है। ईवा रुआन को बिना बताए world angel training course join करती है और ये कोर्स जो मॉडल जीतती है उसे काफ़ी अच्छी पोजीशन एंड काफ़ी फेम मिलता है। और यहाँ पर एक और मॉडल से हमारा इंट्रोडक्शन होता है जिसका नाम है रुबेका। दरअसल ये काफ़ी सालों से इस चैम्पियनशिप को जीतती आई है। ईवा के आने से उसे थोड़ी इनसिक्योरिटी फील होती है। सो गेस व्हाट, ये अभी के लिए हमारी विलन है। ट्रेनिंग स्टार्ट होती है जहाँ पर ईवा को तो वैसे ही काफ़ी हार्ड ट्रेनिंग का सामना करना पड़ता है, जिसके चक्कर में वो सभी से ज़्यादा हाई स्कोर बना जाती है। तक के रिकॉर्ड में उसका जो स्कोर है वो सबसे हाई रहता है। और ये देखकर तो रुबेका की जी जान सब कुछ जल जाता है। उसे अभी से बहुत ही बुरा फील होने लगता है कि कहीं ये लड़की मेरी चैम्पियनशिप खुद ना ले जाए।
इसके बाद जब खाने की बारी आती है, ईवा पूरे दिन में सबसे कम कैलोरीज का खाना खाती थी और ये सुनकर तो रुबेका को बिल्कुल भी यकीन नहीं होता। वो कहती है कि नहीं यार, ये कैसे हो सकता है। इसके बाद वो हमारी ईवा पे बहुत ही ज़्यादा जुल्म ढाती है, उसे इतना कम खाना देती है कि जैसे वो एक चींटी हो। वैसे वो तो एक हाथी के बराबर खा जाती है, भले ये बात है कि वो मोटी नहीं होती। ईवा को बस एक ही चीज़ से तो प्यार है अपनी ज़िंदगी में, वो है खाना। अगर वही उसको कम मिले तो बेचारी कैसे जिएगी। वो इसके बाद वो बीमार होने का नाटक करने लगती है और जब वो उसे मेडिकल रूम ले जाया जाता है तो वहाँ पर उसे तहकीकात करने पर अपना मोबाइल मिल जाता है। इसके बाद वो सीधा रुआन को मैसेज करती है और उसे कहती है कि वो बहुत ही ज़्यादा मुसीबत में है, यहाँ पर एक चुड़ैल सी लड़की उसे इतना ज़्यादा परेशान कर रही है कि वो ढंग से खाना भी नहीं खा पा रही। इसके बाद उसका फ़ोन डेड हो जाता है एंड गेस what, Rebecca वहाँ पर आ जाती है एंड उसका फ़ोन उसे छीन लेती है। यहाँ पर रुआन इसी मझधार में था कि उसे वहाँ पर जाना चाहिए कि नहीं। वो अपने मैनेजर से कहता है कि जब वो वहाँ पर गई तो उसने उसे एक बार भी नहीं बताया, तो अब वो वहाँ पर क्यों जाए। यहाँ पर मैनेजर लुओ रहती है, उसे समझाती है। रुआन का तो पूरा पूरा मन था जाने के लिए, बट भाई साहब को अपना रौब भी तो झाड़ना है। इसके बाद रुआन पहुंच जाता है अपने खाने का सामान लेकर। जैसे ही ईवा को पता चलता है कि रुआन आया है, वो भागते भागते उसके पास आती है एंड इनका यहाँ पर इनकाउंटर भी काफ़ी रोमांटिक ही होता है। इस सिचुएशन में हमें एक और कोइंसिडेंस देखने को मिल जाता है। दरअसल जो रुबेका है उसकी नज़र सालों से रुआन पर रहती है, पर रुआन ने उसे कभी भी भाव नहीं दिया, वो उसे हमेशा रिजेक्ट करता आया है। और जब रुबेका यहाँ पर रुआन और ईवा को इतने क्लोज देखती है तो वैसे ही वो ईवा को पसंद नहीं करती, इन दोनों को देखकर का दिल एकदम जल भुन जाता है। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जिसके बाद वो रुआन को जाकर कन्फ्रंट करती है और रुआन उससे सीधा सीधा कहता है कि देखो यार, मैं तुम्हें कितनी बार रिजेक्ट कर चुका हूँ, तुम्हें सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की कोई चीज़ है भी या नहीं जो बार बार आ जाती हो। इसके बाद रुबेका का क्या है, उसका मुंह बंद ही हो जाता है। फाइनल रिजल्ट का दिन आता है जहाँ पर रुबेका केक लेकर हमारी ईवा को खिलाने के लिए आती है। तभी ईवा केक की तरफ ऐसे देखती है जैसे उसे जहर खिला रही हो। वैसे कोई भरोसा नहीं है इस लड़की का, क्या पता इसमें जहर ही हो। इसके बाद रुआन नोटिस करता है कि कुछ तो गड़बड़ है। इसके बाद वो रुबेका से केक लेता है एंड उसे ही ऑफर करता है। इसके बाद रुबेका को ना चाहते हुए भी उसे एक्सेप्ट करना होता है, बट रुआन का तो कुछ और ही प्लान होता है। वो केक को उसके ड्रेस पर गिरा देता है। इसके बाद क्या रुबेका की सारी हिकड़ी है वो निकल जाती है और वो पार्टी छोड़कर चली जाती है। रुआन और ईवा एक साथ मिलकर कपल डांस करते हैं। दोनों का माहौल काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक होता है। रुआन ने ईवा की इतनी ज़्यादा हेल्प की है तो चार खराब बातें हैं रुआन के बारे में थी, वो सारी कुछ वो भूल चुकी थी। इसके बाद रुआन उसे बाहर चलने के लिए बोलता है तो ईवा उसके साथ खुशी खुशी चली जाती है, जिसके बाद वो ईवा को बहुत ही सुंदर हील्स गिफ्ट करता है। तभी ईवा ये दिक्कत और भी ज़्यादा सरप्राइज हो जाती है। वैसे रुआन का ये सारा पर्पस था कि उसके पैर चेक करना। दरअसल उसे बचपन का ये इंसिडेंट ध्यान है कि जब वो दोनों छोटे थे तो ईवा के पैर में काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई थी एंड उससे पक्का श्योर था कि उसके पैर में वो चोट का निशान अभी भी होगा। इसके बाद उसके दोनों पैर चेक करता है बट उसे निशान नहीं मिलता।
इसके बाद वो ईवा को वहीं पर छोड़कर ऐसे भागता है जैसे उसने चुड़ैल देख ली हो। वो कहता है कि I am sorry, मुझे कोई काम आ गया है तो मैं ऐसे जाना चाहता हूँ। तभी ईवा उस पर गुस्सा होती है और कहती है कि यार ये क्या बात हुई, अभी तो इतना ज़्यादा रोमांटिक हो रहे थे और अभी एकदम देवदास वाले काम। बाद वो ईवा को पलट का भी नहीं दिखता एंड वो अपने मैनेजर के साथ वहाँ से जाने लगता है। तभी ईवा कहती है कि बड़ी अजीब इंसान हो, अगर दोबारा मुझे दिखे ना तो तुम्हारा तो गला ही दबा दूंगी। ये वापस चला जाता है बट जैसे ही मैनेजर लू उससे कहती है कि आपको उन्हें लिफ्ट दे देनी चाहिए क्योंकि इतनी रात को उन्हें टैक्सी भी नहीं मिलेगी। इसके बाद वापस लौट कर जाता है बट तब तक शियाओ ईवा को लेने के लिए आ गया था। वो उससे कहता है कि मेरी प्रिंसेस चलो कार में चलो, क्या बात हुई, अगर रुआन तुम्हें छोड़कर चला गया तो कोई नहीं, मैं तो हूँ ना तुम्हारी हेल्प करने के लिए, इट्स ओके। इसके बाद फाइनली शो का दिन आता है जहाँ पर जो रुबेका है वो ईवा की ड्रेस ख़राब कर देती है। फिर ईवा के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि इस साल रुबेका की जगह ईवा पक्का ले जाएगी। इसके बाद जब ईवा उसी ड्रेस को पहनकर एंट्री मारती है तो स्टार्टिंग तो काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन लास्ट मोमेंट पर उसकी ड्रेस की स्ट्रिप निकल जाती है। ईवा वहीं पर नर्वस हो जाती है। एंट्री होती है हमारे हीरो की, वो हमारी ईवा को अपने कोट से कवर करता है उसे अपने बाहों में उठाकर वहाँ से ले जाने लगता है। एंड इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।